दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात करते हैं REET 2022 को लेकर एक नई खबर फिर से आपके बीच में है। कोर्ट ने आज जो है 2017 वाले जो सर्टिफिकेट धारी हैं 2017 में जिन्होंने क्वालिफाइड किया था रीट को, उनको भी जो है अंतरिम रूप से राहत देते हुए 2022 में रीट में शामिल कर लिए गए हैं, इनको आदेश दे दिए गए हैं। कोर्ट ने आज आदेश दे दिए हैं 2022 रीट में 2017 वाले जो हैं प्रमाण पत्रधारी या फिर जो क्वालिफाइड कर चुके हैं उनको शामिल कर दिया गया है। कोर्ट ने एनसीटी नियमों का हवाला देते हुए भर्ती में शामिल करवाने के लिए इन्होंने कहा है। अब याचिकाकर्ताओं की तरफ से जो पैरवी की थी रघुनंदन जी शर्मा है, ठीक है, और ये याचिका में सुनील सेन और तरुणा पूर्बिया की याचिका दायर की गई थी। इसको लेकर आज का ये कोर्ट का आदेश हो गया। अब जो है REET 2017 जिन्होंने क्वालिफाइड किया था वो भी 2022 में शामिल हो चुके हैं। 2022 में शामिल हो चुके हैं रीट धारी जो 2017 में क्वालिफाइड कर चुके हैं। तो अब कुछ कंपटीशन और बढ़ने वाला है, तैयारी रखें। अब जो लोग ये सोच रहे हैं कि अब क्या होगा, ये रीट आगे जा सकती है, नहीं जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। रीट ऑन टाइम होगी। शामिल किया लेकिन इसे ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं कहा गया है कि अब इनको लिए तैयारी के लिए अलग से टाइम देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं। इसी भर्ती का प्रक्रिया का अधीन होगा सब कुछ। और फॉर्म भरवाने होंगे तो ये पोर्टल जैसा कि अभी खुला हुई है, वो चार पाँच दिन और खोल देंगे। और लेकिन ये एग्ज़ाम जो है आपके ऑन टाइम ही होगा, ये मान के चलिएगा, कोई ऊपर नीचे नहीं होने वाला है। तो अपनी तैयारी जारी रखें, कुछ कंपटीशन ज़रूर बढ़ने वाला है, क्योंकि जो जो दो हज़ार सत्रह वाले हैं वो अनुभवधारी भी है, और क्योंकि जिन्होंने फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड भी की होगी, जो इस बार क्वालिफाइड नहीं हुए उनमें से दो सौ दो हज़ार सत्रह में हो रखे होंगे। तो कुल मिला के बात यह है कि 2017 रीट क्वालिफाइड 2022 में शामिल हो रहे हैं। नमस्कार।